Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और देखिए इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप 5 इंस्टीट्यूट के बारे में जो कि भारत के हैं, ठीक है। तो भारत के अग्रणी शिक्षा संस्थान के बारे में चर्चा करने वाले हैं। टॉप 5 सिर्फ 5 के बारे में देखेंगे। देखिए 1 से 5 तक जो मैं बताऊंगा ऐसी बात नहीं है कि एक वाला ये टॉप पर, दो वाला जो है ना उससे बहुत ज़्यादा नीचे हो गया, 3 नंबर, ऐसा कुछ नहीं है। ये अपने अपने क्षेत्र के महारथी हैं। कहने का मतलब कोई इंजीनियरिंग के लिए महारथी है, कोई मेडिकल के लिए महारथी, कोई एकदम से साइंस के लिए महारथी है। तो हम वो 5 इंस्टीट्यूट आपको बताने वाले हैं जो टॉप 5 में आते हैं और इनमें कोई कंपेरिजन नहीं, ये अपने आप में ही मतलब टॉप पर है। तो अब देखेंगे जो सबसे पहले नंबर आप 1 पे रखा है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। इसे आप लोगों ने सुना होगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी के नाम से भी इसे जाना जाता है, नोन एज दिल्ली यूनिवर्सिटी, ठीक है। और ये 1922 में शुरुआत हुई थी। इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं यूजी कोर्सेज में भी, पीजी कोर्सेज में भी, फेलोशिप वगैरह भी इससे कर सकते हैं, पीएचडी वगैरह के कोर्सेज भी कराती है। तो सारी शिक्षा आप जो है ना यहाँ से जो है ना ले सकते हैं, यूजी से स्टार्ट हो जाते हैं। तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली एक भारत का नामी गिनामी संस्थान है, ये अराउंड द ग्लोब अपनी हैसियत रखता है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो 2 नंबर पे आता है वो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो, ठीक है, बीटेक करना चाहते हो, एमटेक करना चाहते हो, पीएचडी से करना चाहते हो, तो आपके लिए बेहतरीन संस्थान है, भारत के बेहतरीन। तो इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जो महारथी संस्थान है भारत का वो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, आप देख सकते हैं न्यू दिल्ली। तो आईआईटी दिल्ली ये भारत का नामी गिनामी संस्थान हो गया है टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में। और आप यहाँ से देख सकते हो न्यू दिल्ली में इसका कैंपस वगैरह है। और इसमें हर साल जो है ना आपने सुना होगा आईआईटी करके एग्जाम होता है, आईआईटी, मैं इससे थोड़ा सा आपको एलिबरेट कर देता हूँ, आईआईटी जेई करके एग्जाम होता है। तो आप इस एग्जाम को देखकर इनमें भर्ती हो सकते हैं। आईआईटी जेई से जाते हैं तो आप अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए जाते हो, मतलब बीटेक करोगे। अगर आप जो है ना पीजी वगैरह कोर्सेज करना चाहते हो तो आप जो है ना आईआईटी जेएम के थ्रू जा सकते हो। अब इसके बाद जो आता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ये जो है ना रिसर्च के क्षेत्र में माना जाता है। ये रिसर्च ओरिएंटेड ये कॉलेज है और एक बेहतरीन कॉलेज है साइंस के क्षेत्र में। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बेहतरीन है और ये कर्नाटक में पड़ता है और कर्नाटक के बेंगलोर में पड़ता है। तो इसके बाद तीसरे नंबर के बाद हम आगे बढ़ते हैं, Indian institute of technology Mumbai, IIT Bombay, ठीक है। तो आईआईटी जितनी भी आईआईटी है मोस्टली अपने आप। अब इसके बाद जो आता है आपका चौथे नंबर वो आईआईटी बॉम्बे आता है, आईआईटी बॉम्बे। तो आईआईटीज़ जो भी हैं, जैसे आपकी दिल्ली हो गई, ठीक है, बॉम्बे हो गई, कानपुर हो गई, खड़गपुर हो गई, बनारस हो गई, तो ये सारे महत्वपूर्ण संस्थान अपने आप में ही हैं, ठीक है। तो आईआईटी बॉम्बे अपने आप में स्थान रखता है और इसके जो बच्चे होते हैं जो यूजी कोर्सेज मतलब बीटेक के जो बच्चे होते हैं उन्हें एक अच्छा पैकेज मतलब प्लेसमेंट मिलता है और ये लोग कई सारे लोग रिसर्च पीएचडी के क्षेत्र में भी जाते हैं। अगर आप इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप आईआईटी जेई का एग्जाम होता है, उसी के थ्रू आप इसमें भर्ती हो सकते हैं, आप बीटेक वगैरह की डिग्री से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि 1961 में इसकी शुरुआत हुई थी और काफ़ी पुराना इंस्टीट्यूट है और करीब करीब हर साल इसमें आप देख सकते हैं 2019 में 1126 बच्चों का इनरोलमेंट हुआ है। तो एक अच्छी संख्या में बच्चे यहाँ पर शिक्षा ग्रहण करते हैं। अब इसके बाद जो पाँचवें नंबर पर मैंने रखा है ये मेडिकल क्षेत्र का अपने आप में एक माना हुआ संस्थान है, एम्स के नाम से जाना जाता है, All India Institute of Medical Sciences, New Delhi में ये पढ़ता है। तो मेडिकल के क्षेत्र में ये अपने आप में जो है ना महारथी संस्थान है और आप यहाँ से देख सकते हैं ये इनके डायरेक्टर्स वगैरह हैं। और 1956 में, मतलब ज़्यादा दिन नहीं, आज़ादी के कुछ दिनों बाद ही इसकी शुरुआत हुई थी। तो ये दिल्ली में पड़ता है, तो आप इससे भी जो है ना शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। यूजी कोर्सेज, पीजी कोर्सेज और पीएचडी वगैरह इससे कर सकते हैं मेडिकल के क्षेत्र में। तो उम्मीद करता हूँ जो मैंने टॉप संस्थानों के बारे में चर्चा की है, अगर कभी आपको इनमें पढ़ने का मौका मिलता है तो आपकी किस्मत होगी और एक बेहतरीन करियर आप बना पाएंगे। और मैं तो कहता हूँ कि आप जितने अच्छे शिक्षण संस्थान में पढ़ने को मिल जाए आपकी, और मैं तो ये कहूँगा अगर आपको जितने अच्छे संस्थान में पढ़ने का मौका मिले आप ज़रूर पढ़ें। देखिए शुरुआत अपने करियर की किसी नौकरी वोकरी से नहीं की, आप बारह पास हुए नहीं कि नौकरी चाहिए, ग्रेजुएट हुए नहीं कि नौकरी चाहिए, ऐसा नहीं है। आप अपनी शिक्षा पूरी कीजिए, कि एजुकेशन लीजिए, बेहतरीन एजुकेशन, फिर नौकरियां तो अपने आप आती हैं। जैसे आपने सुना ही होगा थ्री इडियट में, जो कि आई टीज़ वगैरह की कहानी, इंजीनियरिंग कॉलेज की कहानी उसमें बताई गई है, झक मार के पीछे आती है। तो आपको बस अपनी मेहनत करनी है, बाकी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी। एंड बेस्ट ऑफ लक। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।